हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है हमारे YouTube channel A class videos channel में। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में अभी हम लोग देखने वाले हैं 12th क्लास इतिहास का क्रैश कोर्स, जो इसमें काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताए गए हैं, इसलिए आप वीडियो को अंत तक देखिएगा, कहीं पे भी स्किप मत कीजिएगा। ओके, इसमें इससे काफ़ी क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाएंगे, इसलिए आप वीडियो को अंत तक देखिएगा। और आपको ज्योग्राफी का क्रैश कोर्स का वीडियो चाहिए तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उस वीडियो का लिंक दिया हुआ है, यहाँ से आप जा करके वीडियो देख सकते हैं। ओके, और यह वीडियो इस सीरीज़ का पार्ट थ्री है। अभी तक अगर पार्ट वन और पार्ट टू का वीडियोज़ नहीं देखे होंगे तो इसी वीडियोज़ के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पार्ट वन और पार्ट टू का वीडियोज़ का लिंक दिया हुआ है, यहाँ से आप जा करके वीडियो देख सकते हैं। तो चलिए आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, हड़प्पा सभ्यता किस युग की सभ्यता है? तो जो हड़प्पा सभ्यता का जो युग है फ्रेंड्स वो है कांस्य युग काल। ओके, इसका जो सही आंसर है वो है कांस्य युग काल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हड़प्पा सभ्यता किस नदी के किनारे स्थित है? तो जो हड़प्पा सभ्यता जो स्थित है फ्रेंड्स वो है रावी नदी के किनारे। ओके, इसका जो सही आंसर है वो है रावी नदी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लोथल कहाँ स्थित है? तो जो लोथल स्थित है फ्रेंड्स वो है गुजरात में। ओके, गुजरात में लोथल स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मोहनजोदड़ो का उत्खनन किया था। तो मोहनजोदड़ो का जो उत्खनन किया था फ्रेंड्स वो जॉन मॉर्सन ने किया था। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंडिका का लेखक कौन है? तो जो इंडिका का जो लेखक है फ्रेंड्स वो है मेगास्थनीज। ओके, इसका जो सही आंसर है वो है मेगास्थनीज। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गुप्त वंश किस शासक को भारत का नेपोलियन कहा जाता है? यहाँ पे क्वेश्चन है फ्रेंड्स, गुप्त वंश किस शासक को भारत का नेपोलियन कहा जाता है? तो इसका जो सही आंसर है वो है समुद्रगुप्त को। ओके, अगला क्वेश्चन है, सातवां नंबर क्वेश्चन है फ्रेंड्स, प्राचीन भारत में धर्म की शुरुआत किस शासक ने की थी? तो प्राचीन भारत में धर्म की शुरुआत अशोक ने किया था। ओके, इसका जो सही आंसर है वो है अशोक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मनुस्मृति में कितने प्रकार के विवाह का उल्लेख किया गया है? तो जो मनुस्मृति में जो विवाह का उल्लेख किया गया है फ्रेंड्स वो आठ विवाह का उल्लेख किया गया है। ओके, अगला प्रश्न है, महाभारत का युद्ध कितने दिनों तक चला था? तो जो महाभारत का युद्ध जो चला था फ्रेंड्स वो चला था अठारह दिन तक। ओके, अगला क्वेश्चन है, श्वेतांबर एवं दिगंबर का संबंध किस धर्म से है? तो इसका जो सही आंसर है फ्रेंड्स वो है जैन धर्म से। श्वेतांबर एवं दिगंबर का संबंध जैन धर्म से है। ओके, अगला प्रश्न है, चौथी बौद्ध परिषद किस शासक के काल में हुई थी? तो जो चौथी बौद्ध परिषद जो हुआ था फ्रेंड्स, वो हुआ था कनिष्क के काल में। ओके, कनिष्क के शासक के काल में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दीन ए इलाही संबंधित है। तो जो दीन ए इलाही संबंधित है वह है अकबर से। अगला क्वेश्चन है, भारत का अंतिम मुगल शासक कौन था? तो जो भारत का अंतिम मुगल शासक था फ्रेंड्स, वो था बहादुर शाह जफर। ओके, इसका जो सही आंसर है वो है बहादुर शाह जफर। अगला क्वेश्चन है, जजिया किससे लिया जाता था? तो जजिया लिया जाता था फ्रेंड्स जिमियो से। ओके, इसका जो राइट आंसर है वो है जिमियो से। अगला क्वेश्चन है, किताब उर रहेला में किसका यात्रा वृत्तांत मिलता है? तो किताब उर रहेला में यात्रा वृत्तांत जो मिलता है फ्रेंड्स, वो इब्न बतूता का मिलता है। ओके, इसका जो सही आंसर है वो है इब्न बतूता। अगला क्वेश्चन है, तंबाकू का सेवन सर्वप्रथम किस मुगल सम्राट ने किया? यहाँ पे सोलह नंबर क्वेश्चन है फ्रेंड्स, तंबाकू का सेवन सर्वप्रथम किस मुगल शासक ने किया? तो जो तंबाकू का सेवन सर्वप्रथम जो किया था फ्रेंड्स, वो अकबर ने किया था। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, अल बरूनी किसके साथ भारत आया? तो अल बरूनी जो भारत आया था फ्रेंड्स, वो आया था गजनी के साथ। ओके, इसका जो सही आंसर है वो है गजनी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रसिद्ध विरूपाक्ष मंदिर कहाँ स्थित है? तो प्रसिद्ध विरूपाक्ष मंदिर जो स्थित है फ्रेंड्स, वो है हम्पी में। हम्पी में प्रसिद्ध विरूपाक्ष मंदिर स्थित है। ओके, अगला क्वेश्चन है, आयंगर व्यवस्था संबंधित थी। तो इसका जो सम, आ, सही आंसर है वो है विजयनगर साम्राज्य से। ओके, आयंगर व्यवस्था संबंधित थी विजयनगर साम्राज्य से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विजयनगर का महानतम शासक कौन था? तो विजयनगर का जो महानतम शासक था फ्रेंड्स, वो कृष्ण देवराय था। ओके, इसका जो सही आंसर है वो है कृष्ण देवराय। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कबीर शिष्य थी। तो कबीर शिष्य थे रामानंद के। ओके, कबीर किसके शिष्य थे फ्रेंड्स? रामानंद के। इसका जो सही आंसर है वह है रामानंद। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में भक्ति आंदोलन का आरंभ किस संत ने किया? तो भारत में भक्ति आंदोलन का जो आरंभ हुआ किया था फ्रेंड्स, वो रामानंद ने किए थे। ओके, इसका जो सही आंसर है वह है रामानंद। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सर्वप्रथम विजयनगर की यात्रा पर आने वाला विदेशी यात्रा कौन था? यहाँ पे क्वेश्चन है फ्रेंड्स ट्वेंटी थ्री, सर्वप्रथम विजयनगर की यात्रा पर आने वाला विदेशी यात्रा कौन था? तो इसका जो सही आंसर है वो है Abdul Razzaq. Okay, next question है, बेजक में किसके उपदेश संग्रहित हैं? तो बेजक में जो उपदेश संग्रहित है फ्रेंड्स वो है कबीर का। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, निज़ामुद्दीन औलिया किस सूफिया सिलसिले से संबंधित हैं? तो इसका जो सही आंसर है फ्रेंड्स वो है चिश्ती। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है 26 नंबर क्वेश्चन है फ्रेंड्स, तहकीक ए हिंद में किसका यात्रा वृत्तांत लिखा है? तो इसका जो सही आंसर है वो है अलबरूनी का। ओके, तहकीक ए हिंद में अलबरूनी का यात्रा वृत्तांत लिखा है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है मेगास्थनीज कौन था? तो जो मेगास्थनीज था फ्रेंड्स वो राजदूत था। ओके, मेगास्थनीज एक राजदूत था। नेक्स्ट क्वेश्चन है बंगाल और बिहार में अस्थायी बंदोबस्त शुरू करने का श्रेय किसे दिया जाता है? तो बंगाल और बिहार में अस्थायी बंदोबस्त शुरू करने का जो श्रेय दिया जाता है फ्रेंड्स वो दिया जाता है लॉर्ड वेलेजली को। ओके, अगला प्रश्न है भारत आने वाला, भारत आने वाले प्रथम यूरोपियन कौन थे? तो जो भारत आने वाले जो प्रथम यूरोपियन थे फ्रेंड्स वो थे पुर्तगाली। ओके, अगला प्रश्न है कोलकाता में सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना कब की गई? तो जो कल कोलकाता में सर्वोच्च न्यायालय का जो स्थापना की गई की गई थी फ्रेंड्स वो की गई थी 1773 में। ओके, इसका जो सही आंसर है वह 1773 ईस्वी। नेक्स्ट क्वेश्चन है पुर्तगालियों ने गोवा पर अधिकार किया। तो पुर्तगालियों ने जो गोवा पर अधिकार किया था वो किया था 1510 ईस्वी में। इसका जो राइट आंसर है वो है 1510 ईस्वी। नेक्स्ट क्वेश्चन है संथाल विद्रोह कब हुआ? तो संथाल विद्रोह जो हुआ था फ्रेंड्स वो हुआ था 1832 ईस्वी में। इसका जो राइट आंसर है वो है 1832 ईस्वी। नेक्स्ट क्वेश्चन है दमन ए कोह क्या था? तो जो दमन ए कोह था फ्रेंड्स वो भूभाग था। ओके, इसका जो सही आंसर है वह है भूभाग। नेक्स्ट क्वेश्चन है लखनऊ से अठारह के विद्रोह का नेतृत्व किसने किया? तो जो लखनऊ से अठारह के विद्रोह का नेतृत्व जो किया था फ्रेंड्स वो बेगम हजरत महल किए थे। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है अठारह के विद्रोह के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? तो अठारह के विद्रोह के समय भारत का जो गवर्नर जनरल था फ्रेंड्स वो लॉर्ड कैनिंग था। ओके, इसका जो राइट आंसर है वह है लॉर्ड कैनिंग। अगला प्रश्न है व्यंग पगत के सिद्धांत का संबंध था। तो इसका जो सही आंसर है वह है लॉर्ड डलहौजी से। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है विक्टोरिया टर्मिनस किस शैली की इमारत है? तो विक्टोरिया टर्मिनस जो इमारत है फ्रेंड्स वो है गॉथिक शैली की। ओके, इसका जो सही आंसर है वह है गोथिक शैली। नेक्स्ट क्वेश्चन है गेटवे ऑफ इंडिया का निर्माण कब हुआ? तो गेटे गेटवे ऑफ इंडिया का जो निर्माण हुआ था फ्रेंड्स वो हुआ था 1911 ईस्वी में। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है कौन सा एक आंदोलन दांडी मार्च से शुरू हुआ? तो इसका जो राइट आंसर है वो है सविनय अवज्ञा आंदोलन। अगला प्रश्न है, महात्मा गांधी ने पहला किसान आंदोलन कहाँ शुरू किया? तो महात्मा गांधी ने पहला किसान आंदोलन चंपारण में शुरू किया था। ओके, इसका जो सही आंसर है वह है चंपारण। नेक्स्ट क्वेश्चन है, असहयोग आंदोलन कब शुरू हुआ? तो असहयोग आंदोलन जो शुरू हुआ था फ्रेंड्स वो हुआ था 1920 ईस्वी में। ओके, अगला प्रश्न है, साइमन कमीशन भारत कब आया? तो साइमन कमीशन जो भारत आया था फ्रेंड्स वो आया था 1928 ईस्वी में। ओके, इसका जो सही आंसर है वो है 1928 ईस्वी। अगला प्रश्न है 1919 के अधिनियम को कहा जाता है। तो 1919 के अधिनियम को कहा जाता है फ्रेंड्स वो कहा जाता है Rowlatt Act. Okay, next question है, जलियांवाला बाग हत्याकांड कब हुआ? तो जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था फ्रेंड्स वो हुआ था 13 अप्रैल 1919 को। इसका जो सही आंसर है वो है 13 अप्रैल 1919। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बंगाल के विभाजन की घोषणा कब हुई? तो बंगाल के विभाजन की जो घोषणा हुई थी फ्रेंड्स वो हुई थी 1905 ईस्वी में। ओके, इसका जो सही आंसर है वो है 1905 ईस्वी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पाकिस्तान शब्द का किसने नाम दिया? पाकिस्तान शब्द का जो नाम दिया था फ्रेंड्स वो किसने दिया? तो इसका जो सही आंसर है वो है चौधरी रहमत अली। ओके, पाकिस-, पाकिस्तान शब्द का नाम चौधरी रहमत अली ने दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की पहली महिला अध्यक्ष कौन थी? तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की जो पहली महिला अध्यक्ष थी वो थी एनी बेसेंट। ओके, इसका जो सही आंसर है वो है एनी बेसेंट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान कब लागू किया गया था? तो भारतीय संविधान जो लागू किया गया था फ्रेंड्स वो किया गया था 26 जनवरी 1950 को। ओके, भारतीय संविधान 26 जनवरी 1950 को लागू किया गया था। और नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वतंत्र भारत के प्रथम राष्ट्रपति कौन थे? इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। ओके, इसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। यहाँ पे क्वेश्चन है, स्वतंत्र भारत के प्रथम राष्ट्रपति कौन थे? ओके, तो आज के लिए इतना ही फ्रेंड्स, तब तक के लिए बाय। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चैनल पे अगर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन बटन को प्रेस कर दीजिएगा। वहाँ पे ऑल सेलेक्ट करके नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिएगा। ओके, और कोई भी आपका सुझाव हो तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा और अपने दोस्तों के पास वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो आज के लिए इतना ही, तब तक के लिए बाय, थैंक्स फॉर वॉचिंग।